तुम्हारा पति तो भूतों का नायक है, उसके पास कोई कपड़े हैं नहीं और शमशान वासी है। तो ये सुन के माता जी को बहुत बुरा लगा और माता जी ने अपने आप को यज्ञ हवन में समर्पित कर दिया कि वीरभद्र ने इसी बात को गुस्सा को लेके दक्ष जी का गला काट दिया। जय श्री राम। दोस्तों, आप YouTube पे बहुत दिन से वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, हर हथकंडे अपना लिए हैं, पूरे अच्छे से टाइटल, टेक्स्ट, डिस्क्रिप्शन सब कुछ लिखे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपकी वीडियोस नहीं चल रही हैं, आपकी वीडियोस पे व्यूज नहीं आ रहे हैं। कहां आप गलती कर रहे हैं? आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने चैनल को जीरो से लेके प्रो लेवल तक लेके जा सकते हैं। सारी बात करूंगा, कुछ स्टोरियां बताऊंगा। आपको अच्छे से इस वीडियो को देखना है, ध्यान से सुनना है, समझना है, क्योंकि आप केवल YouTube पे ग्रो नहीं होंगे इस वीडियो को देखने के बाद, आप अपनी लाइफ में भी अच्छे से ग्रो कर पाएंगे। बस इस वीडियो को आपको अच्छे से ध्यान से सुनना है और समझना है। दोस्त, सबसे पहले मैं बता दूं कि देखिए, YouTube पे आने के बाद ना थोड़ा सा आपको लगेगा टाइम। आप चाहे अच्छी वीडियो बना रहे हैं, चाहे खराब वीडियो बना रहे हैं, कैसा भी वीडियो अगर आप बना रहे हैं तो आपको थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि इस चैनल को ग्रो होने में मेरे भी तकरीबन, हालांकि मेरा ये चैनल तो जल्दी ग्रो हो गया था, तीन महीने में ही मैंने अपने इस चैनल पे एक हज़ार Subscribers और चार हज़ार वॉच आवर्स का टाइम कंप्लीट कर लिया था और मोनेटाइज भी मेरा दो नहीं चौबीस घंटे के अंदर अंदर चैनल मोनेटाइज हो गया था उस समय। तो किसी किसी को टाइम लगता है, किसी को छः महीने लगता है, किसी को साल भर भी लगता है, लेकिन टाइम लग जाता है। तो आपको YouTube पे आने के बाद केवल वीडियोस अपलोड करना है और पेशेंस रखना है। पेशेंस रखो, वीडियो अपलोड करो, पेशेंस रखो, वीडियो अपलोड करो, इसके अलावा कोई भी शॉर्टकट नहीं है। मैं जब ये चैनल चालू किया था बहुत ज़्यादा रोया था, बहुत ज़्यादा परेशान था कि यार पैसे नहीं आ रहे हैं, अर्निंग नहीं आ रही है, कैसे काम करूँगा, कैसे नहीं, क्या मेरा फ्यूचर होने वाला है, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन काम किया, हिम्मत बांधा, धीरे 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 ग्रोथ हुई चैनल की और अच्छा लगने लगा। ये स्थिति मेरे साथ नहीं है, ये स्थिति आपके साथ भी है, ये स्थिति उनके साथ भी है, ये स्थिति उनके साथ भी, सबके साथ ये स्थितियां हैं। लेकिन आपको हिम्मत रखना पड़ेगा, पेशेंस रख के काम करना पड़ेगा। देखिए, मैं अपनी हर वीडियो में बोलता हूं कि आपको एक अच्छा इंसान बनना है। YouTube पे आप आए हो, बहुत सही प्लेटफॉर्म है, बस आप एक अच्छा इंसान बन जाओ, उसके बाद पैसे तो आपको मिलेंगे यार, इतने मिलेंगे ना कि फिर आप गिन नहीं पाओगे। और ज़रूरी नहीं है कि YouTube से मिले, ईश्वर आप जानते नहीं है कि कहाँ से देंगे पैसे, लेकिन देंगे। आपके कर्मों का फल आपको मिलेगा, चाहे कैसे भी मिलेगा, है ना। वो एक बोलते हैं ना कि जैसा पेड़ है वैसा ही फल आते हैं। तो एक अच्छा इंसान आप बनेंगे। ईश्वर ने मान के चलिए आम का पेड़ बनाया तो आम के पेड़ में लीची नहीं आती है, उनकी व्यवस्था इतनी सही है। ईश्वर ने हमको यहाँ भेजा है तो हमको दूसरों की हेल्प करनी चाहिए, अच्छे से रहना चाहिए, ईमानदार बनना चाहिए। लेकिन हम नहीं, हम तो बहुत खतरनाक बन रहे हैं, दूसरे की चुगली, निंदा, ये सारी चीज़ें कर रहे हैं जो कि गलत है।
आपको मैं सतयुग में लेके चलता हूँ, एक स्टोरी से इस वीडियो को लिंक करके अच्छे से समझाऊंगा ताकि आपको समझ में आए। देखिए, सतयुग में इस मतलब इस पूरे पृथ्वी की रचना की है, मतलब हम सभी हम सभी जो बच्चे हैं ब्रह्मा जी के हैं। तो ब्रह्मा जी के बच्चे के रूप में दक्ष जी, प्रजापति दक्ष जी जाने जाते हैं। और पर्सनली मुझको तो थोड़ा सा वो उनका नेचर उतना अच्छा नहीं लगता है, पता नहीं आपको कैसा लगते हैं दक्ष जी, मैं नहीं जानता हूँ, आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो दक्ष जी ने सती माता जी का और शिव जी का कितना विरोध किया था, आप देख रहे हैं, मतलब जान सकते हैं और जानते ही होंगे। एक बार कनखल में कनखल में यज्ञ चल रहा है जहां पे सारे देवी देवता, बड़े बड़े देवता, बड़े बड़े देवियां सारे आई हैं, यज्ञ कर रही हैं। वहां शिव जी को नहीं बुलाया गया, कोई बात नहीं। सती माता ने शिव जी से बहुत बहुत ज़्यादा विनती की कि चलिए प्रभु, चलिए प्रभु। प्रभु जी तो मना कर दिए। सती माता को भी उन्होंने मना किया कि शादी के बाद अगर आपका घर है तो वहाँ भी नहीं जाना चाहिए बिना बुलाने, लेकिन मानी नहीं सती माता और बोली कि थोड़ा बहनों से भी मिले, बहुत दिन हुआ है, जाना हो, अगर इसी बहाने जाऊंगी तो सारी बहनें वहाँ उपस्थित हुई होंगी तो मिल लूँगी। नहीं मानी माता, मानी नहीं, तो शंकर जी ने बोले ठीक है जाओ। तो अपने मतलब माता जी के साथ शंकर जी ने अपने एक गण को भेजा। गण का नाम क्या था, क्या था बताइए? <laughs> मैं बताता हूँ, वीरभद्र। तो वीरभद्र जी को सती माता जी के साथ शंकर जी ने भेजे। माता जब वहां गईं तो वहां पे उनका बिल्कुल भी आदर सत्कार नहीं हुआ, शंकर जी की मतलब प्लेस ही नहीं थी वहां पे, और सारे देवी देवता बैठ के यज्ञ कर रहे थे। और जाने के बाद किसी ने भी सीधे मुंह माता सती जी से बात नहीं की, यहां तक कि दक्ष जी ने भी माता का विरोध किया कि तुम आ गई यहाँ पे मेरी बेइज्जती करने, और ये तुम क्या अपने वस्त्र पहनी हो, बाघांबर पहनी हो, बाकी सारी मेरी बेटियों को देखो, बाकी सारी अपनी बहनों को देखो कितने अच्छे अच्छे वस्त्र पहनी हैं, तुम्हारा पति तो भूतों का नायक है, उसके पास कोई कपड़े हैं नहीं, और शमशान वासी है, और भी दुनिया भर की बातें उनको सुनाई। बाघांबर मतलब होता है बाघ, बाघ, बाघ का जो खाल होता है ना, वो माता ने पहनी थी। तो ये सुन के माता जी को बहुत बुरा लगा और माता जी ने अपने आप को उस यज्ञ हवन में समर्पित कर दिया। ये चीज देख के वीरभद्र को आया गुस्सा। वीरभद्र ने सभी देवी देवताओं को मतलब मारने लगा, नष्ट करने लगा। और कहते हैं कि वीरभद्र ने इसी बात को गुस्सा को लेके दक्ष जी का गला काट दिया। अब आप देखिए, ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी जो इस पृथ्वी के रचयिता हैं, उनके बेटे हुए दक्ष जी, और कैसी मतलब ये कैसी, मैं तो मैं तो ये सोचता हूं कि इनको इतना अच्छा सोच में रहना चाहिए, इतनी अच्छी इनकी थिंकिंग रहनी चाहिए, इतना अच्छा इनको इंसान बनना चाहिए कि इनकी वाहवाही के गुणगान होने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। आप उनको देखिए, रावण के भाई जो थे विभीषण जी, उनको देखिए कितना श्री राम जी के भक्त थे, उनको क्या मिला? उनको लंका मिल गई सोने की। क्यों? क्योंकि उनका नेचर वैसा था। इनका नेचर आप देख लीजिए, ऐसा नेचर था। कहते हैं दक्ष जी की चौरासी बेटियां थी, सत्ताईस बेटियों से इन्होंने सत्ताईस बेटियों को इन्होंने चंद्रदेव के साथ विवाह किया, है ना। सुनिएगा स्टोरी, आपको अच्छा लगेगा। सत्ताईस बेटियों की मतलब शादी इन्होंने चंद्रदेव से की, तो चंद्रदेव में एक सबसे सुंदर, मतलब चंद्र सबसे सुंदर उनकी वाइफ थी जो रोहिणी लगती थी। और इस बात को लेके बाकी की छब्बीस परेशान थी, तो अपने पिताजी दक्ष जी से उन्होंने बताई, तो दक्ष जी ने एक बार उनको समझाए कि भाई सबको तुम बराबर नज़रों से देखो। तो दक्ष जी ने, सॉरी चंद्रदेव जी ने बोले ठीक है देखूंगा, अब से ये गलती नहीं होगी। तो वापस चले गए चंद्रदेव जी और दक्ष जी अपने यहाँ पे आ गए। तो दोबारा फिर से वही होने लगा, फिर से उन मतलब रोहिणी को वो ज़्यादा चाहने लगे, छब्बीस को ऐसे ही नकारने लगे। तो दक्ष जी को आया गुस्सा, तो एक बार गए उनको फिर से बताने की तुम मान नहीं रहे हो बार बार, तो दोनों में झगड़ा हो गया, दक्ष जी में और चंद्रदेव जी में। तो चंद्रदेव दक्ष जी ने उनको श्राप दे दिया कि अब तुम कुरूप हो जाओगे। तो कुरूपता का वरदान दे दिया। धीरे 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 चंद्रदेव जी कुरूप होते चले गए। अब परेशान हुए। एक बार नारद मुनि जी वहां से गुजर रहे थे, तो चंद्रदेव जी के पास गए, बोले तो चंद्रदेव जी ने बोले कि यार ऐसा मैं हो गया हूं, अब कैसे मैं ठीक हो सकता हूं। तो नारद जी ने उनको बोले कि आप शिव जी की आराधना करो, शिव जी के पास जाओ, शिव जी से ये परेशानी आप अपनी डिस्कस। नारद जी थोड़ा होशियार थे, नारद जी ने बोला सीधे सीधे जाके मत बोल देना, क्योंकि चंद्रदेव जी जानते हैं, चंद्रदेव जी जानते थे कि सती माता से इनका विवाह होने वाला है, वो मेरी बात मानेंगे नहीं। तो नारद जी ने उनको बोले कि सबसे पहले आप बोलना कि मुझको एक आप वचन दीजिए, उसके बाद वचन दीजिए कि मैं जो बोलूँगा आप करेंगे, ऐसा कुछ बात थी। तो उसके बाद फिर आप उनसे बोलिएगा कि मेरे, मेरे को ऐसा कुरूपता का वरदान मिल गया है, तो प्लीज़ आप मेरी कुरूपता को दूर करें। तो वो उन्होंने वैसे ही किया, चंद्रदेव जी गए और जाके शंकर जी से बोले कि ऐसी ऐसी बात है, ये ये हुआ। तो शंकर जी ने आशीर्वाद दे दिया या फिर वरदान दे दिया, तो चंद्रदेव जी सुंदर हो गए, वापस से पुराने रूप में आ गए। ये ये स्टोरी मैंने पढ़ा हूँ, अब पता नहीं कितनी गलत है कितनी सही, क्योंकि कई जगह अलग अलग स्टोरियाँ लिखी हुई हैं। तो ऐसे में एक बार फिर से नारद मुनि जी गए दक्ष जी के पास, दक्ष जी के पास जाके बताया कि उसको कुरूपता का वरदान था लेकिन वो तो सुंदर हो गया। दक्ष जी को आया गुस्सा, किसने कर दिया ऐसा? तो शिव जी ने किया था। तो शायद इस चीज को लेके शिव जी और दक्ष जी में खटपट था। मतलब शिव जी तो अपनी तरफ से कुछ उनको परेशानी थी ही नहीं, दक्ष जी को शिव जी से परेशानी थी, उसलिए सती माता का विवाह शायद नहीं होना होने देना चाहते थे। और इनको लगता था कि ये भूतों के वासी हैं, शमशान वासी हैं, कपड़े अस्त्र मतलब उतने अच्छे पहनते नहीं हैं, उसलिए शायद सती माता का विवाह नहीं होने देना चाहते थे। लेकिन मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि देखिए दोस्त, आपको ना एक अच्छा इंसान बनना है। युग बीत गए, युग बीत गए, आज मैं बैठ के उनकी बात कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि कुछ तो था ना उनमें, कुछ अच्छी बात थी। कौन कैसा था, आप अगर आप अच्छे रहोगे आपकी बातें युगों युगों तक कही जाएंगी, लेकिन आप अगर ख़राब हो जाओगे तो कैसे आपकी बातें कही जाएंगी। और मैं यही बोलूँगा कि एक अच्छा इंसान बनिए ताकि आगे तक आगे तक आपका भला हो सके, युगों युगों तक आपकी बातें हो सकें और जिस लिए आप इस पृथ्वी पे आए हैं उसको सही से समझ के अपनी लाइफ को अच्छे से जी पाएँ। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो की शुरुआत मैंने कहाँ से किया, जाते जाते मैं कहाँ पे ख़त्म कर रहा हूँ। आप अपने आसपास भी देखे होंगे ऐसे कई सारे आपके रिश्तेदार भी होंगे, हो सकता है पड़ोसी होंगे कि जिनके घर वाले ख़राब हैं लेकिन बच्चे अच्छे हैं। किसी के बच्चे अच्छे हैं तो घर वाले ख़राब हैं। तो कभी भी जो वाहवाही होती है ना, एक अच्छे इंसान की ही होती है। आज मैं दक्ष जी को जैसे बोल रहा हूं इस वीडियो के जरिए कि मुझको उनका नेचर सही नहीं लगा, जबकि ब्रह्मा जी के पुत्र थे। आप सोच सोच सकते हैं, ब्रह्मा जी जिसने सृष्टि की रचना की है, हम उनके बच्चे हैं, लेकिन उनके बेटे कैसे हुए? आप अच्छे अगर रहेंगे तो आपका नाम सदियों सदियों लिया जाएगा और जो भी आप अच्छे रहेंगे ना उसका फल आपको मिलेगा। विभीषण जी को मिला, विभीषण जी को कुबेर जी जो पिछले जन्म में चोर थे, लेकिन उन्होंने उनके कर्म भाई देखिए, उन्होंने मतलब दिया जलाया, दिया जलाया, बार बार दिया जलाया। उनको लगा कि यार, शिव जी को लगा कि यार ये मेरी आराधना कर रहा है, दिया उनका जल रहा था, अपने अंगोछे से ढक दिए कि उनको, हालांकि उनका इंटेंशन कुछ और था, लेकिन शिव जी को लगा कि यार नहीं, ये मेरा दिया जलने से, बुझने से बचा रहा है। तो शिव जी ने उनको वरदान दे दिया कि अगले जन्म में तुम कुबेर बनोगे, तुम जिस धन को चुरा रहे हो तुम, तुम्हारे पास अगले जन्म में इसी धन की, इसी धन की मतलब कमी नहीं होगी, अपार धन होगा तुम्हारे पास। उसी लिए मैं बोलता हूं कि अच्छे कर्म करो। आपका एक कर्म आप नहीं जानते कि आपको कहां लेके चला जाए, और आपका एक कर्म आप नहीं जानते कि आपको कहां लेके चला जाए। ये चीज आपको याद रखनी है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक कीजिए, डेली काम कीजिए यूट्यूब चैनल पे, आपका भी चैनल जरूर ग्रो होगा। और ईश्वर से मैं दुआ करता हूं कि आपका चैनल अच्छे से चले, जल्दी ग्रो करे, ईश्वर आपको सद्बुद्धि दें ताकि आप अच्छे से यूट्यूब पे काम कर सके, आगे बढ़ सके, ना केवल यूट्यूब में, अपनी लाइफ में भी। Thank you जी ये वीडियो देखने के लिए। डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक पे क्लिक करके सारी वीडियोस देखिए, क्योंकि ऐसी बात यूट्यूब पे कोई नहीं कर रहा है, जहां पे मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल को भी ग्रो करना बताता हूं और आप अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ सकते हैं। यार यूट्यूब से पैसे आएंगे, बहुत आएंगे, लेकिन जब आप एक अच्छा इंसान बनेंगे तब। मिलो। <laughs> आज ताली नहीं बजाऊंगा, मिलो। Shree Sita Ram.